आपका स्वागत है मैं हूँ पिया आज की वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है तो गाइस स्टार्टिंग टू एंड मेरे साथ बने रहे हैं जो टॉपिक है सब के लिए बहुत जरूरी है अगर आप नए है और आपने में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्राने है तो आप तो मुझे प्याद देर है तो टॉपिक यह है कि किसी आज जो मैं बताऊंगी वह इतना इंपर्टेंट बताऊंगी वह भी घर पर ही बन जाएगा बहुत इसी है और बड़ी से बड और और नहीं हो तो सब्सक्राइब हो किनい बनाशा परिखМय को से ज़िए सिथ विए और ने तो कोई इसी पूरानी कोई समस्या हो सबो करता है समस्या में किसी के गुट्नोमेगा है जोड़ों में दर्ध है बैक में पीजे बैक में हाथ में दर्ध है जब ढ़से यह दो दो परषप थे तो वीег को पर्वेर्श कर प्रूंड में ऐची विडियो बहुत ही इंपॉडनट वाली ऐसे लोगों के साथ में कि सा अपिम से ज्याजाइब आप इसको एंड तक देखेगा तो ऑईल जो हम बनाएंगे वो तीन तरीके से बनाएंगे घर का ऑईल होना चाहिए सरसो का तेल उसमें अजवाइन और क्या बोलते हैं लॉंग और आपका लहसुन ये तीनों चीजे डाल लेंगे ऑईल गरम कर लेंगे डालने के बाद में उस पहले तो मैं बताऊंगी कभी भी कितनी भी पुरानी प्रॉब्लम हो सब को रिजॉल करता है और दूसरी चीज कि बच्चों में बड़े बूडों में जवानों में सम्में ये कारगर है कोई भी इसको यूज कर सकता है तीसरी चीज आपको इसकी से रिलेटेड कोई प्रॉ तो अब लगाते कैसे हैं जैसे आपके बच्चे को ठंड लग जाती है तो आपको इस तेल की मसाज कर दीजिए गरम करके गुंदुना करके हलका हलका मसाज कर दीजिए पैरों से लगा दीजिए हातों से लगा दीजिए हलका सर में लगा दीजिए तो जो ठंड लग गई है द तो जोडों का दर्द है मैक्सिमम टाइम आपने देखा होगा तो वह स्टेल को जोडों पर रोज मसाज करें और रोज ने से उनका जो पेन हैं तो चार दिन में हल्का हो जाएगा है और ध्रज़ ठीक हो जाएगा और उनको कभी यह प्राबल्लम नहीं होगी तीसरी चीज जाने के बाद में आपको तो आप इसा कभी नहीं होगा आप यह तो आप यह कर सकते हैं यह अब यह इतना अच्छा है क्यों कि इसकी माले से क्या चीजा होती है कि पेन खतम हो जाता है इसमें ऐसा क्या है तो गाइस लहसुन लॉग और अजमाई तीनों ही गरम चीजें जब भी आप इन तीनों को गरम करते हो बीषों के एर सब inspiresं करते हो तो आपकी स्कीं का जो मेटाबॉलिजम है या तो आपकी जो निसें ब्लॉकेज है या भिर आपका ब्लेड शर्कुलेशन अच्छे से नहीं हो रहा है उन सबको शर्कुलेट करता है और अच्छे से जिसके वजय से जो आपकी नसें ब्लॉक हो रखी होती है या अन्सैट हो रखी होती है वह खुल जाती है और आपका पेन खतम हो जाता है दूसरी चीज जो जैसे मैंने बच्चे का बताया कि उनको ठंड लग जाती है और अगर आप यह वाला ऐल अपलाय कर रहे हो तो उनकी तेल अलड इतना गरम है कि जब आप बच्चे की बॉड़ी प्लाय करोगे तो जो उनकी बॉड़ी में या जो उनकी नसों में वह ठंड पहुंच गई है तो इस तेल की गर्माहट से वह खतम हो जाती है यह तो थी सारे पेन जोड गुटने पैर सम्मे किसी तरीके का दर्द है उसको खतम करने की चीजें उपायत है कि आप ऐसे कर सकते हो लेकिन अगर आप इसको इंटर्नली इंटेक करते हो तो आपको क्या-का फाइदा है गाईज अगर आपको थाइराइड की प्रॉब्लम है तो यह अगर आप दिन में एक या दो बूंत ले लेते हो इस तेल को पी लेते हो तो आपको थाइराइड की प्रॉब्लम धिरी धिरी खतम होने लगती है तीसरी चीज अगर आपको हर्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आप उससे यह भी रिजॉल्व होती है आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं हो रहा है वो भी सही हो जात प्रॉब्लम है यह यूज करोगे और जो भी फाइदा हो फिर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईएगा कि आपके क्या रिमूम है क्या आपका एक्सपिरियंस रहा इस ओयल को लेके बहुत ही अच्छा है बहुत ही अमेजिंग है अगर आप इस नेचुरल ओ को बना के यूज करते हो तो आपको बहुत सारे बेनिफिट्स होंगे और आपका ताइम और पैसा दौन ही बचेगा सो गाइस थेंक्यो सो मच अभी के लिए मिलती हूं नेक्स वीडियो में बाई और हाँ लाइक करना विल्कुल ना मूलें बाई बाई